सुप्रभात, राम राम सभी साथियों को। मैं विवेक मलिक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, हमारा ये सेशन संबंधित रहने वाला है मानवाधिकारों से संबंधित। तो इससे पहले की तीन कक्षाओं में हमने क्या क्या पढ़ा, एक तो इतिहास के बारे में चर्चा की, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर की गई मानवाधिकार संधियों के बारे में चर्चा की। अब हम तीसरे स्तर पर चल रहे हैं जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं जो जितने भी मानवाधिकार से संबंधित संस्थाएं हैं। इसमें हमने कल के सेशन में दो महत्वपूर्ण संस्थाएं पढ़ रहे पढ़ ली थी, आज इससे आगे हम चलते हैं। तो तीसरी हमारी संस्था हो जाएगी गनरी। चलिए, तो इससे आगे की चर्चा हम शुरू करेंगे आज के सेशन में। चलिए तो शुरू करते हैं फिर आज का सेशन, और इसी में पढ़ते हैं हमारी अगली संस्था, और वो हो जाएगी आपकी गनरी, G A N H R I. सबसे पहले के बाद इसका गनरी किसे कहते हैं? गनरी कहते हैं सभी देशों के या सभी राष्ट्रों के सभी राष्ट्रों की वह संस्था सभी राष्ट्रों की वह संस्था जो मानवाधिकारों से संबंध रखती हो, जब वह वैश्विक स्तर पर सम्मेलन सम्मेलन करे या बैठक में भाग ले, तो उस समूह के नाम को ही या उस समूह को ही उस समूह को ही गनरी कहते हैं। गनरी क्या हो जाएगी? गनरी क्या होती है? जितने भी देशों के उच्च मानवाधिकार संस्थाएं हैं तो उनका जब वैश्विक स्तर पर सम्मेलन किया जाता है, यानी कि वैश्विक स्तर पर जब सम्मेलन बुलाए जाए या किसी बैठक में भाग लेने के लिए वे जाते हैं, तो उस समूह को ही गनरी के नाम से जाना जाता है। आप सभी समझ गए होंगे होंगे वैश्विक स्तर पर एन एच आर आई का समूह। या अगर हम इसकी शॉर्ट फॉर्म निकालें तो ये हो जाएगा वैश्विक स्तर पर सभी देशों के एन एच आर आई का समूह। चलिए अब बात करते हैं इसके गठन की। तो इसका गठन कब किया गया था? गठन आपका किया गया था इसका नाइनटीन नाइंटी थ्री में, ट्यूनिस सम्मेलन के दौरान। ट्यूनिस में क्या हो रहा था, एक सम्मेलन चल रहा था मानवाधिकार से संबंधित, और उस सम्मेलन में ही गठन किया गया था गनरी का, या उस सम्मेलन में तय किया गया था कि सभी देशों की या जो उच्च राष्ट्र मानवाधिकार संस्थाएं है वे मिलकर बैठक किया करेगी और इस बैठक के नाम को गनरी से नाम से जाना जाएगा। इस सम्मेलन में ही ये सिद्धांत निकल कर आता है। अगर बात करें इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर बनाया गया, वही जिनेवा स्विट्जरलैंड। और अभी अगर हम बात करें, क्योंकि ये एक प्रकार का सम्मेलन है, सम्मेलन है जिसमें भाग लेने के लिए सभी देशों के एन एच आर आई राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थाएं आती है या उनके अध्यक्ष आते हैं या उनके द्वारा नियुक्त कोई भी सदस्य प्रतिनिधि के रूप में भाग लेता है। तो अगर हम बात करें इसका वर्तमान में कौन सा सम्मेलन हुआ, तो इसका वर्तमान में जो सम्मेलन हुआ वह था आपका फोर्टीन नंबर का या चौदहवें नंबर का। तो ये कब हुआ? ये हुआ आपका तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन किया गया आपका कोपेनहेग, कोपेनहेग, ये कहाँ पर पड़ता है? नीदरलैंड में।
चलिए, तो ये हो जाएगी आपकी गनरी से संबंधित आप जानकारी। इसका गठन उन्नीस सौ तिरानवे में ट्यूनिस सम्मेलन के दौरान, चौदहवां सम्मेलन कोपेनहेगन में किया गया जो नीदरलैंड में पड़ता है, वहीं इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब क्या है, गनरी क्या करती है? गनरी क्या करती है, सभी देशों के जितने भी आपके एन एच आर आई है इनको मान्यता प्रदान करने का कार्य ये करती है। अगर इस संस्था का कार्य के बारे में हम बात करें, सभी देशों के एन एच आर आई को मान्यता देना। दूसरा एक और इसका जो इम्पोर्टेंट कार्य है, मानवाधिकार के मुद्दों पर चर्चा करना। और चर्चा में क्या होता है, चर्चा में अति महत्वपूर्ण मुद्दे लिए जाते हैं जिस पर सम्मेलन बुलाया जाता है। यानी कि कोई भी मानवाधिकार देशों में अति बहुत ज़्यादा उल्लंघन चल रहा है या वहाँ पर युद्ध छिड़ा हुआ है जिसमें मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, तो इस प्रकार के सम्मेलन का आयोजन किया जाता है ताकि वैश्विक स्तर पर एक दबाव उस पर बनाया जाए और वो अपने नागरिकों को मानवाधिकार दे। तो इसका महत्वपूर्ण मुद्दा यही रहता है कि मानवाधिकार से संबंधित सम्मेलन होता है। लेकिन एक कार्य इसका ये भी है कि ये जितने भी देशों के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है उनको वैश्विक स्तर पर मान्यता देने का कार्य करता है। यानी कि अपने देशों में में तो हर एन एच आर आई के पास मान्यता होती ही है, क्योंकि वे क्या होते हैं, संविधान उत्तर संस्थाएं होती है, संवैधानिक संस्थाएं होती है और संविधान उत्तर सांविधिक विधि के द्वारा बनाई जाती है। लेकिन ये जो मान्यता होगी, ये मान्यता आपकी होती है वैश्विक स्तर पर। दूसरी, मान्यता देने का कार्य कौन करेगी, इसकी एक उपसमिति होती है जिसका नाम लिख लीजिए, मान्यता प्रदान उपसमिति, english में एस सी ए के नाम से इसको जाना जाता है, सबऑर्डिनेट कमीशन ये होती है एस सी ए। तो ये क्या होती है, उपसमिति। उपसमिति ये दो प्रकार की मान्यता देती है। कौन कौन सी दो प्रकार की, एक होती है टाइप ए मान्यता एक होती है टाइप बी मान्यता। टाइप ए मान्यता और बी मान्यता, इनका आधार क्या होता है अगर आपसे पूछे जाए, इनका आधार हो जाएगा आपका पेरिस सिद्धांत। और कितने पेरिस सिद्धांत है? वर्तमान में छह पेरिस सिद्धांत है, जो कब दिए गए? ये दिए गए थे आपके अक्टूबर नाइनटीन नाइंटी थ्री में। तो टाइप ए मान्यता में कौन से संस्थान आते हैं? वे मानवाधिकार संस्थान या वे एन एच आर आई जो पेरिस सिद्धांतों का पालन करें। और टाइप बी में आते हैं वे एन एच आर आई जो पेरिस सिद्धांतों का उल्लंघन करे या पेरिस सिद्धांतों का पालन कम करे या न करे। यानी कि या तो वे पालन बिल्कुल कर ही नहीं रहे हैं या पालन कर रहे हैं तो आंशिक रूप से पालन कर रहे हैं, टाइप बी के मान्यता उनको दी जाती है। तो ये है आपकी गनरी। चलिए, तो अब यहां से जो है बनता है आपका क्वेश्चन, भारत के एन एच आर आई की मान्यता कौन सी है? अगर हम बात करें एन एच आर आई को वैश्विक स्तर पर, टाइप ए प्रकार की। और ये क्या हो जाएगी, पहली बार कब मान्यता मिली? अगर बात करें हम भारत के एन आर एच आई को फर्स्ट टाइम मान्यता ये दी गई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। और आप ये भी जानते हैं, इसमें लिखवाना भूल गया, ये क्या करती है, प्रत्येक पांच वर्ष पर मान्यता को मान्यता की जांच करना, यानी कि हर पांच साल पर मान्यता देती है, हर पांच साल के बाद, यानी कि एक बार मान्यता मिल गई तो उसकी जो अवधि होगी वो केवल पांच साल होगी। यानी कि ये टाइप ए टाइप बी की मान्यता जो दी जाती है पांच पांच साल के तौर पर की जाती है, फिर उसके बाद दोबारा मान्यता दी जाती है। तो पहले पहली बार जो मान्यता उन्नीस सौ निन्यानवे में मिली थी और फिर हो जाएगा लगातार पांच बार मान्यता मिल चुकी है। उन्नीस सौ निन्यानवे से हमारी मान्यता टाइप ए प्रकार की चल रही है, उससे पहले हमारे पास मान्यता नहीं थी। पहली बार जो भारत के एन एच आर आई को मान्यता मिली उन्नीस सौ निन्यानवे में मिली, और वहां से लगातार हम क्या हुआ प्रत्येक चार बार चार बार यहाँ से मान्यता मिल चुकी है। यानी कि वर्तमान जो मान्यता है दो हज़ार उन्नीस में मिली, और इसकी अवधि कब तक रहने वाली है, इसकी अवधि रहने वाली है आपकी दो हज़ार चौबीस तक। लेकिन दो हज़ार चौबीस में मान्यता रिन्यू हुई या नहीं हुई अभी इसका डाटा नहीं आया है, तो जैसे ही इसका डाटा आएगा उसे आप ऐड कर लेना, हालांकि मिल ही जाएगी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। भारत के N H R I की मान्यता इसे हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी फिर से। चलिए, तो अब हम बात करते हैं राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी एन एच आर आई है, मुख्यतः हम अपने देश के एन एच आर आई के बारे में पढ़ लेते हैं, और देशों के बारे में पढ़ने की क्या जरूरत, वो तो एक समूह है। गनरी जानना इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने गनरी जान लिया। गनरी क्या होता है, वैश्विक स्तर पर एन एच आर आई का समूह। चलिए अब बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। एक बार इसे लिख लीजिए, फिर बात करते हैं हम अपने देश के बारे में जितनी मानवाधिकार संबंधित संस्थाएं हैं। चलिए, तो आप जानते हैं चलिए हम जानते हैं भारत में क्या हुआ। भारतीय स्तर पर या भारत में एक एक्ट लाया गया, ये टॉपिक आपका नया हो जाएगा, इसमें बढ़ा लीजिए, भारत के मानवाधिकार संस्थाएं। हम जानते हैं एक अधिनियम लाया गया और ये अधिनियम क्या था? ये अधिनियम हो जाएगा आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम। राष्ट्रीय राष्ट्रीय मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब का है? ये हो जाएगा नाइनटीन नाइंटी थ्री का। अगर हम बात करें ये कब परिवर्तनीय किया गया यानी कि लागू हुआ, तो ये लागू है अट्ठाईस सितंबर नाइनटीन नाइंटी थ्री से। और इसकी अगर हम बात करें इसमें कितने हो जाएंगे, इसमें चैप्टर की संख्या आठ है और सेक्शन की संख्या इसमें तैंतालीस है। अब ये क्या होता है, इसमें तीन प्रकार के मानवाधिकार संस्थाएं हैं और ये तीन प्रकार की कौन कौन सी मानवाधिकार संस्थाएं हैं? एक तो हो जाएगी राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्था या आयोग, दूसरे सी में दिया गया है राज्य मानवाधिकार आयोग और तीसरा यहीं पर दिया गया है मानवाधिकार न्यायालय। तो ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये जो संस्था है ये इस अधिनियम के किसमें दी गई है, चैप्टर दो में दी गई है और इससे संबंधित धारा तीन है। धारा तीन इसके गठन की बात करती है। वहीं अगर हम बात करें इसमें क्या होता है, इसका हेडक्वार्टर, इसका हेडक्वार्टर आपका नई दिल्ली, और इसमें क्या होता है, इसमें अध्यक्ष एक होता है और इसमें सदस्य, अगर हम बात करें सदस्य सात और पाँच के अनुपात में यानी कि बारह सदस्य होते हैं इसमें, और एक होता है इसका मुख्य कार्यपालक अधिकारी। चलिए, मुख्य कार्यपालक अधिकारी होता है जो होता है केंद्र स्तर का, जिसे हम सी ई ओ के नाम से जानते हैं। दूसरा, वहीं अगर हम राज्य मानवाधिकार आयोग की बात करें तो ये चैप्टर पाँच में अधिनियम के अध्याय पाँच और धारा इससे संबंधित है इक्कीस। वहीं अगर हम बात करें इसका हेडक्वार्टर तो इसका कहीं हो नहीं सकता, प्रत्येक राज्य की राजधानी इसका हेडक्वार्टर हो सकता है। वहीं अगर हम बात करें इसमें अध्यक्ष एक होता है, सदस्य भी इसमें होते हैं। चलिए, और ये लागू कब से है, इसका गठन की चर्चा कर लेते हैं। गठन इसका हो जाएगा बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, वहीं इसका गठन रह गया था। अगर हम इसके भी गठन की बात करें, गठन हो जाएगा बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे। वहीं अगर हम बात करें मानवाधिकार न्यायालय, मानवाधिकार न्यायालय क्या होते हैं, जिले के सेशन कोर्ट को, सेशन कोर्ट को ही मानवाधिकार न्यायालय के रूप में प्रयोग किया जाता है। चलिए, जिले का जो सेशन कोर्ट होता है या सेशन न्यायालय होता है उसका यूज ही मानवाधिकार न्यायालय के रूप में करते हैं। अगर हम बात करें इसकी, इससे संबंधित धारा कौन सी है, इससे संबंधित धारा तीस है और इसकी परिभाषा जो दी गई है, इसकी परिभाषा वो परिभाषा दी गई है दो के ई में। चलिए, तो ये हम पढ़ेंगे कल के सेशन में। तो मोटा मोटा रिव्यू हमने यहाँ पर दे ही दिया। अगर आप समझना चाहे मानवाधिकार न्यायालय के बारे में, आप सभी जानते हैं जिले में दो प्रकार के कोर्ट होते हैं। अगर हम बात करें जिले में दो भागों में कोर्ट को बांटा गया है। एक होता है दीवानी मामले, जो दीवानी मामले की सुनवाई करती है, तहसील स्तर पर होते हैं ये सब। तो ये एक होता है जो आपराधिक मामले सुनता है, जहां पर आपराधिक मामले आते हैं या सुनवाई की जाती है उसी को ही हम कहते हैं सेशन न्यायालय।
और इसी को ही रूपांतरित किया गया है आपका मानवाधिकार न्यायालय के रूप में। तो दो प्रकार के आप सभी जानते हैं, जिले में दो प्रकार के कोर्ट बनाए जाते हैं, जिसमें दीवानी मामले आते हैं और एक में आते हैं आपके फौजदारी मामले जो आपराधिक मामले होते हैं। चलिए, तो आज अपने सेशन को यहीं तक रखते हैं। कल हम स्टार्ट करेंगे आपका केंद्र स्तर की संस्था, यानी कि इस अधिनियम को अगर हम पढ़ लेंगे, इस अधिनियम को हम पूरा पढ़ेंगे और हम ये सब कुछ समझ जाएंगे। तो हम कल के सेशन में हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम। तो हम एन एच आर आई के गठन की बात करेंगे, उसके सदस्यों की बात करेंगे, नियुक्ति हटाना, ये सब हम कल के सेशन में बात करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं अपने अगले सेशन में। तब तक हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, जय हिंद।